Hello friends, मेरा नाम है अंकित सिंह और स्वागत करता हूं मैं आपके अपने इस छोटे से यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Focus Civil Work. दोस्तों आज हम इस वीडियो में बताएंगे कि हम Column Casting करते समय किन बातों को ध्यान रखते हैं और दोस्तों Plumbob करते समय यानी कि जिसको साउल बोलते हैं उसको चेक किस तरीके से करते हैं जिससे हमारा Column सीधा वर्टिकल जाए। और दोस्तों वर्टिकल जाते जाने के कारण जैसे कि हमें कि जो जो बातें ध्यान रखती हूँ मैं आज इस आपको वीडियो में बताऊंगा। जैसे कि दोस्तों आपको ये Column दिख रहा है, ये एक नौ बाई नौ का Column है, नौ बाई बारह का, सॉरी नौ बाई बारह का एक Column है। उसमें क्या करा है हमने, ये कंक्रीट Casting कर दी है इसकी। अब Casting करते समय देखिए Shuttering सबसे पहले आपको क्या प्रॉपर तरीके से लगानी चाहिए। उसके बाद हमें देखिए ये जो हमारे कंक्रीट करने के बाद जैसे इसमें आपको एक ईंट का ब्रिक का एक पार्ट दिख रहा होगा, उसके ऊपर मैंने वीडियो बना रखी है कि वीडियो क्यों देते हैं, ये ये ब्रिक हम क्यों देते हैं। अगर आपको नहीं पता तो वीडियो का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, आप जाके वहाँ देख सकते हैं। और दोस्तों इस वीडियो में बताऊँगा कि हम Plumbob किस तरीके से चेक करते हैं। तो दोस्तों जैसे कि देखिए ये हमारे एक्सपर्ट मिशन है जो कि आप Plumbob चेक करके आपको दिखाएंगे। देखिए देखिए Casting हमने कर दी है ऑलरेडी, पहले भी हमें Plumbob चेक कर लेना चाहिए, लेकिन Casting के बाद हमें फिर से चेक करना चाहिए जिससे कि हमारा डबल चेक हो जाए। अब देखिए मैं आपको दिखाया, ये हमारा प्लम ऊपर से डालते हैं वर्टिकली, ठीक है, जैसे कि आपको दिख रहा है। उसके बाद हम नीचे जब देखते हैं तो हमारा जो प्लम है यानी कि जो उसका प्लम है उसके और Shuttering के बीच में जो गैप है बहुत ही बहुत ही मिनिमम गैप होना चाहिए, जिससे कि आप कह सकते हैं कि हमारी एयर पास हो जाए। बस इतना ही गैप रखना चाहिए। इससे क्या होगा, हमारा Column की जो हाइट है वो सीधी वर्टिकल है और जब हम Shuttering हटाएंगे तो हमारा Column सीधा वर्टिकल निकलेगा। और दोस्तों अगर देखिए इनकेस मान लीजिए वर्टिकल नहीं है तो हमें किस तरीके से करना होता है। जैसे कि आपको दिख रहा है Casting हमने कर दी है, Casting के बाद हमारा ये सपोर्ट लगा हुआ है बल्ली से, ठीक है, ये टेम्परेरी सपोर्ट है, कुछ समय बाद इसे हटा दिया जाएगा। तो आप देख सकते हैं जैसे कि हमारा सॉल में नहीं है तो हम कैसे करेंगे, आगे पीछे करके इसे कर सकते हैं। तो मैं आपको दिखाता हूँ कि हमें किस तरीके से करना है। जैसे कि मान लीजिए अगर यहाँ से साउल फ्रंट में नहीं आ रहा है तो हम इसको थोड़ा सा आगे पीछे करेंगे और उसी तरीके से जैसे आपको ये दिख रहे हैं ये कर रहे हैं उसी तरीके से वहाँ भी हमें ऐसा करना है जिससे हमारा पूरा वर्टिकल आ जाए। तो दोस्तों इस तरीके से हम Plumbob चेक करते हैं साइड पर जब हम Column Casting कर देते हैं। और यही चीज़ हमें Column Casting करने से पहले भी करनी चाहिए। ये बाद में हम इसलिए करते हैं क्योंकि हमारा क्या होता है डबल चेक हो जाता है कि हमारा Column वाकई में ही वर्टिकल है या नहीं है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही था कि हम किस तरीके से Plumbob चेक करते हैं और Column Casting करते समय। तो ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और अभी तक हमने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को शेयर करना अपने दोस्तों के साथ। Thanks for watching my video. मिलते हैं हम अपनी नेक्स्ट वीडियो पर।